बथुआ हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। सर्दियों में आप किसी भी रूप में इसे खाएँ, पर ज़रूर इसका सेवन करें। इससे आप बहुत सारी बीमारियों और सर्दी से बचे रह सकते हैं। तो आज हम बनाएँगे बथुआ आलू की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। तो चलिए फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं बनाना। बथुआ और आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने एक गड्डी बथुआ लिया था, जिसके जो मोटे डंठल थे वो हटा दिए थे और इसे हमने तीन चार बार पानी से अच्छे से धो लिया था। इसके बाद छलनी में रख दिया था ताकि इसका जो अतिरिक्त पानी है वो सूख जाए। यहाँ पर दो आलू लिए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले बथुआ को चॉप करेंगे। तो बथुआ को हमें एकदम फाइन चॉप करना है। तो देखिए जितना महीन आप काट सकते हैं उतना महीन महीन आपको इसे काटना है। तो यहाँ पर हम बथुआ को इस तरीके से कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसे बिल्कुल बारीक बारीक काट लीजिए। बथुआ के पराठे तो आप सबने बहुत खाए होंगे, बट इसकी जो सब्जी बनती है वो भी बहुत टेस्टी लगती है। तो इस तरह से चॉप करने के बाद थोड़ा सा हम इसे और कट कर लेंगे जिससे कि अच्छे से महीन हो जाए। तो यहाँ पर इसी तरह से हमने सारा बथुआ काट करके रेडी कर लिया है। अब जो आलू हमने ली थी उसे हमने छील लिया है, धो लिया है। अब इसे हम बड़े-बड़े टुकड़े में कट कर लेंगे। देखिए थोड़े से बड़े टुकड़े में मैंने कट किया है। आप अपने हिसाब से आलू को जैसे चाहें वैसे कट कर सकते हैं। तो दो आलू लिए थे मैंने, दोनों को काट लिया है। अब गैस में एक कढ़ाई रखी है, इसमें हम तीन चार चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और इस सब्जी को हम सरसों के तेल में ही बनाएँगे। तेल गर्म हो जाएगा तो जो आलू हमने कट करके रखी थी उन्हें हम इसमें डाल करके हमें आलू को भून लेंगे अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक, जिससे कि हमारी आलू जो है वो लगभग 80% तक कुक हो जाएगी। तो यहाँ पर फ्लेम को मैंने हाई रखा है। हाई फ्लेम में ही हम आलू को अलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन कलर आने तक भून लेंगे। ये देखिए आलू हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। अब इसमें जो बचा हुआ तेल है उसी में हम सब्जी बनाएंगे, बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगता है। ये देखिए जो बचा हुआ तेल है इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, दो से तीन चुटकी हींग डाल देंगे। साथ ही साथ हम डालेंगे सात से आठ कलियां बारीक कटा हुआ लहसुन, तीन चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। इन तीनों चीज़ों को डाल करके हम हल्का गुलाबी होने तक भूनेंगे। हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। तो देखिए प्याज भी भुन गई है। अब हम इसमें डाल देंगे एक कटा हुआ टमाटर। तो एक काफ़ी बड़े साइज़ का टमाटर था जिसे हमने ऐसे चॉप करके डाला है। अब हम टमाटर के थोड़ा सॉफ्ट होने तक इसे पकाएंगे। तो टमाटर हमारे हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये चॉप किया हुआ बथुआ और इसे भी हम भूनेंगे दो से तीन मिनट तक बढ़िया से। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि बथुआ है जो वो थोड़ा सा पच जाएगा और इसकी क्वांटिटी काफ़ी कम हो जाएगी। तो देखिए मैंने इसे बढ़िया से मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट तक भून लिया है।
अभी आप देख सकते हैं ये क्वांटिटी में काफ़ी कम दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि जब बथुआ सॉफ्ट हो जाएगा तो ये क्वांटिटी में थोड़ा सा कम हो जाएगा। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अपने फ्राई किए हुए आलू। अगर आप आलू को फ्राई करके इस्तेमाल करेंगे सब्ज़ी में तो सब्ज़ी का जो टेस्ट है वो ज़्यादा अच्छा आएगा और आप चाहें तो बिना फ्राई किए भी इसे बना सकते हैं। तो आलू डाल के अच्छे से मिला दिया हमने। अब एक छोटा चम्मच हम नमक डालेंगे या फिर नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा। मिक्स करेंगे बढ़िया से। और अभी हम इसमें बाकी के कोई भी मसाले नहीं डालेंगे। अब हम फ्लेम को धीमा कर देंगे और ढक करके हम इसे चार पाँच मिनट तक पकाएँगे, जिससे आलू भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँगे, बथुआ भी बढ़िया से पक जाएगा। तो ये देखिए चार पाँच मिनट तक मैंने इसे ढक के पकाया है, सारी चीज़ें बढ़िया से पक चुकी हैं। अब चौथाई छोटी चम्मच इसमें हल्दी पाउडर, दो छोटे चम्मच हम धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स, ये भी आप स्वाद के अनुसार डालिएगा। और चौथाई छोटा चम्मच हमने इसमें अमचूर का पाउडर डाला है, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अमचूर का पाउडर डालने से सब्जी में थोड़ी सी खटास आएगी और इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। वैसे हमने टमाटर डाले हैं, आप चाहें तो डालें या फिर आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। तो मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक करके हम इसे एक दो मिनट तक और कुक करेंगे मसालों के साथ, ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो आलू और बथुआ में अच्छे से आ जाए। तो बस इसे मैंने दो मिनट तक पकाया है धीमी आंच में। एक बारी फिर से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर तक इसे बीच-बीच में चलाते हुए और हल्का सा फ्राई करेंगे, जिससे कि सब्ज़ी एकदम ड्राई हो जाएगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो मैंने गैस फ्लेम बंद कर दिया है और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही मज़ेदार आलू bathua ki sabji बनके तैयार है। बथुआ में बहुत अधिक मात्रा में आयरन पाया जाता है, तो इसका सेवन आप ज़रूर करें और इसकी तासीर गर्म होती है और इसे सर्दियों में ही बनाया जाता है और बथुआ जो होता है वो आपको सर्दियों में ही मिलेगा, तो आप इसे भरपूर इंजॉय कीजिए। पराठे बनाइए, इसकी रोटी बनाइए या फिर आप इसकी सब्जी बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो इस गर्मा गर्म सब्जी की रेसिपी को।